हेलो एब्रिवेंग वेलकम दियो दिवीटे मैजिक कैसे आप सब आज मैं आपको एक ऐसा टोनर बताऊंगी जो आपके चहरे को मॉस्टराइजर दो करे गई साथ मैं आपके चहरे के दाग दपे पिगमेटेशन और चहरे पर केल मुहासों के दाग को भी दूर कर देगा इसम यह विटामिन A के कैपसूल है आप चाहे तो विटामिन A के कैपसूल भी ले सकते हैं और विटामिन E के कैपसूल भी ले सकते हैं दोनों ही आपके लिए बहुत ही फायदेमन रहेंगे यह विटामिन A के कैपसूल होते हैं यह स्किन को रिपैर करते हैं इस स्किन में एक कसा स्किन commits टाइट होकर ग्लो करती और एक हमें एक नीमसी में विटामिन-स वृपूर होता है स्किन को निखाड़ने और क्लीन करने का काम करता हैं ये साथ इसकुन के दाग दब्बोंगों को भी दूर ग्लैसरें आपकी नौस्टूरिंग को दीप मस्ट्राइजर भी करता है तो यह तो ओगे इसके most point ठीक है तो यह चीज हमें यह हमें लेनी है नीम्बू का हमें रस लिकाल लेना है ठीक है यह ऐसे मैंने इसका एक नीम्बू का रस लिकाल लिया था आपको दिखाने के लिए ठीक है मैंने जो यह नीम्बू का रस लिया है इसमें में बराबर बराबर यह जो मैंने आपको प्रोडेक्ट दिखाए हैं यह सभी में इसमें डाल लूँगी तो इसमें मैं आप गुलाब जल रोजवाटर में ला रही हूँ यह ग्लसरीन डाल लिया है मैंने इसमें यह विटामिन A की कैपसूल है आप चाहे तो विटामिन A और विटामिन E दोनों ही तरह के कैपसूल आप इसमें डाल सकते हो यह मैंने कैपसूल लिया है चार कैपसूल लिया है मैंने इसमें अब मैं इनको कैंची से काट कर और इसके अंदर का जो भाग है वो इसमें मिला लोगी यह टोनर बनकर तयार है अब मैं इसे एक स्प्रे वाली बोतल में भर कर रख लोगी यह मैंने एक स्प्रे वाली बोतल में इसको डाल लिया है हमें अपने चेहरे पर इस तरीक इसे स्प्रे करना है और हलके हलके हातों से हमें मालिस करने है मसाज करनी है हमें अपने चेहरे पर यह टोनर हमें रात को लगा कर सोना है, इसको लगाने के बाद हमें चहरा वोस नहीं करना है, हमें सुबह ही चहरा दोना है, आप सुबह अपना चहरा देखोगी, तो इसी तरह ग्लो करता हुआ नजर आएगा, और धीरे धीरे आपके चहरे के सभी दाग धबे, पिग्मिटेशन और किसी भी प्रकार की जो धूल मिटी से दाग धबे हो जाते हैं, या फिर चहरा दार्क हो जाता है, वो धीरे धीरे नॉर्मल हो जाएगा आपका, और आपकी स्किन ग्लो करेगी, और एक डिप आपको अपने चहरे पर देखने को मिलेगा, अगर मेरे ये वीडियो आपका अच्छी लगे हो, तो इसे लाइक करना, सब्सक्राइब करना, और अपने फ्रेंड, अपने रिलेटिव को सेर करना, ना भूलना, और हां, कमेंट जलूर करना, मैं आपके कमेंट का इंच्छार करूंगी, तो इसी के साथ, बाइ-बाइ, थैंक यू